दिल्ली सहित देश के कई हिस्सों में कोरोना के नए सब वेरिएंट JN.1 के नए मामले जो हैं वो दर्ज किए जा रहे हैं। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर संजय राय। सर, सबसे पहले तो JN.1 इस वेरिएंट के बारे में सर थोड़ा ब्रीफ कर दीजिए कि क्या है ये वेरिएंट, इस वक्त इसकी कंडीशन क्या है इंडिया में?
देखिए, JN.1 जो है पहली बार रिपोर्ट हुई थी अगस्त में। अगस्त के जो सैंपल्स थे उसमें रिपोर्ट हुए। आ, हिंदुस्तान में भी रिपोर्ट हो रहे हैं। दुनिया के करीब 48 देशों से ज़्यादा अगर डब्ल्यू एच ओ की आप रिपोर्ट दें, JN.1 रिपोर्ट हो रहा है। इन्फेक्टिविटी इसकी ज़्यादा है। या कौन सा वायरस है तो सेम जो है ओमिक्रॉन जो चल रहा है उसी का एक लिनेज है, तो ओमिक्रॉन का ही लिनेज है। इसीलिए जो अभी तक डब्ल्यू एच ओ ने भी कहा कि जो एग्जिस्टिंग वैक्सीन है वो उस पर काम कर रही हैं, तो वैक्सीन काम करें तो जिनको इन्फेक्शन पहले हुआ था वो भी काम कर रहा है, क्योंकि इम्यूनिटी दोनों ही देती है। हाँ, इसकी इन्फेक्टिविटी ज़्यादा है जो अभी तक रिपोर्ट है, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा सीवियरिटी कर रहा है, डेथ कर रहा है, नहीं है। या कंप्लीटली इम्यूनिटी को बाईपास कर दे रहा है कि जिनको पहले भी इन्फेक्शन हो गया उनको जो है सीवियरिटी और डेथ कर रहा है, इस टाइप की जो है कोई हमारे पास एविडेंस आज की डेट तक नहीं है। तो इसलिए जो है JN.1 को लेके अभी बहुत पैनिक की ज़रूरत नहीं है। देखो, केसेस बढ़ना आपको याद होगा, पिछले साल भी मैंने कहा था कि आरएनए वायरस से म्यूटेशंस होते रहेंगे, हज़ारों म्यूटेशंस हो चुके हैं। इसको भी वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट की श्रेणी में डाला है, अभी वेरिएंट ऑफ कंसर्न नहीं है। तो ये सब होते रहेंगे, फ्लक्चुएशंस भी होते रहेंगे, अगले 50 साल तक होते रहेंगे। ये ओमिक्रॉन जो है या कोविड की बात करें, सार्स कोरोना वायरस 2 जो है अब एंडेमिक हो चुका है, वैसे ही जैसे कॉमन कोल्ड है इस समय, वो भी कोरोना वायरस से होता है, यह भी एंडेमिक हो चुका है। हमें इसको मॉनिटर करते रहना चाहिए, क्या कभी फ्यूचर में खतरनाक हो सकता है, जिसकी संभावना बहुत ही कम लग रही है। तो केसेस बढ़ना जो है, कॉमन कोल्ड के भी अगर आप टेस्ट करें तो लाखों एक दिन में होने लगते हैं, लेकिन टेस्ट होना कि उसको हम सीवियरिटी और डेथ ना हो तो कोई मायने नहीं रखता। तो आप प्रॉब्लम किसको कहते हैं? कॉमन कोल्ड होने को प्रॉब्लम कहते हैं तो वह हमेशा रहेगा, अगले 50 साल तक रहेगा, कभी जाएगा नहीं। सीवियरिटी और डेथ को अगर हम प्रॉब्लम कहते हैं, इसकी संभावना बहुत ही कम है, वह कि बहुत ही ज़्यादा अचानक बढ़ जाएगा ऐसी संभावना नहीं है।
अ, सर, इन्फेक्टिविटी की आप बात कर रहे हैं कि पिछले 2-3 दिनों से लगातार 700 से ऊपर केस जो हैं कोविड में दर्ज किए जा रहे हैं। अ, न्यू ईयर की हम बात कर रहे हैं, न्यू ईयर सेलिब्रेशन की अब हम बात करेंगे क्योंकि 31 तारीख आ गई अब कल, तो ऐसे में क्या आपको लग रहा है कि मामले बढ़ेंगे अभी 2-3 दिन आने वाले?
देखो, सारे रिस्पिरेटरी वायरस बढ़ते हैं, इन्फ्लुएंजा भी बढ़ रहा है, इन्फ्लुएंजा भी अभी टेस्ट करें, इसमें इन्फ्लुएंजा भी है तो बढ़ते हैं, हर साल बढ़ते हैं। हर साल इस सीजन में जो है, पिछले साल भी, अ, कोई इन्फेक्शन हो रहा था कि इन्फ्लुएंजा भी हो गया, कोविड भी हो गया, तो कोई भी रिस्पिरेटरी वायरस इस समय में उनके लिए फेवरेबल कंडीशन होता है तो बढ़ते हैं। वही मैंने कहा कि केसेस बढ़ना जो है ये नहीं है। इसी दिल्ली में अट्ठाईस हज़ार केसेस जो है सिर्फ कोविड के हम रिपोर्ट कर रहे थे, तो 700 पूरी कंट्री से रिपोर्ट करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं हुई है। और केसेस 700 क्या 7 लाख भी पर डे हो जाए तो भी कोई मायने नहीं रखता है, कोई मायने नहीं रखता है अगर सीवियरिटी और डेथ नहीं बढ़ती है। जैसे मैंने कहा ना कि कोरोना ही वायरस है, कॉमन कोल्ड भी सेम फैमिली का है, उसी फैमिली का है। वह अगर हम टेस्ट करें कॉमन कोल्ड का जब सीजन उसका आता है तो एक दिन में 7 लाख हो सकते हैं, तो उसका क्या मायने है? अगर सीवियरिटी नहीं कर रहा, डेथ नहीं कर रहा है, माइल्ड है, 2-3 दिन में वायरल इन्फेक्शन है, खत्म हो ही जाएंगे, तो सेल्फ लिमिटिंग होते हैं। ये सारे सेल्फ लिमिटिंग होते हैं, मतलब अपने आप वायरस मर जाता है, उसके लिए कोई दवा हमारे पास नहीं होती। वैसे ही सेल्फ लिमिटिंग ये भी है। आज तक जो है सार्स कोरोना वायरस के अगेंस्ट कोई दवा नहीं है कि हमने दवा देके उसको मार दिया, अपने आप ही शरीर की इम्यूनिटी जो है लड़के उसको खत्म करती है, तो यह अभी सेल्फ लिमिटिंग कैटेगरी में आता है। तो इसलिए ऐसा नहीं लगता कि कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है।
अ, सर, इसके अलावा क्या लोगों को अब सावधानी रहने की ज़रूरत है आने वाले 3-4 दिन की बात करें, क्योंकि पार्टीज में लोग होंगे, बहुत ज़्यादा सेलिब्रेशन करेंगे न्यू ईयर की, तो ऐसे में क्योंकि अब दिल्ली में भी JN.1 का एक मामला दर्ज हो चुका है, तो ऐसे में लोगों के लिए सावधानी की बरतने की ज़रूरत है बहुत?
देखिए, कहने के लिए कि कुछ करना चाहिए उस पॉइंट ऑफ व्यू से कहें तो हाँ, करना, रोकथाम कोई नहीं कर पाता है। आपको याद होगा जब टोटल देश में 600 केसेस थे, लॉकडाउन हमने लगा दिया था, कंप्लीटली सारा मूवमेंट बंद हो गया था, सड़क पे कोई नहीं दिख रहा था, तो भी जो है 10 केसेस पर डे से जो है हम 1 लाख केसेस पर डे सितंबर 2020 में पहुंच गए थे। 25 मार्च 2020 को जब हमने लॉकडाउन लगाया उस समय टोटल नंबर ऑफ केसेस 600 थे पूरी कंट्री में, ठीक है, और हम 1 लाख केसेस पर डे तक पहुंच गए सितंबर में, सारे मास्क पहनते हुए, भीड़ को कंट्रोल करते हुए तो भी पहुंच गए। और अभी सब कुछ खुला हुआ है तो भी हम नहीं बढ़ पा रहे हैं। पिछले 2 साल से कोविड कंट्रोल है, इसका सबसे बड़ा कारण है कि सबको इम्यूनिटी मिल चुकी है। इसलिए जो है ये कोई, अ, अगर हाईली इन्फेक्शियस है इसलिए इसको हम मास्क पहन के रोक लेंगे या भीड़ में जाने से रुक जाएगा, वो रुकने वाला नहीं है, वह तो भी सबको होता रहेगा। इसलिए लोगों को एंजॉय कीजिए, नॉर्मल लाइफ लोग जिए। हाँ, सरकार को मॉनिटर करना चाहिए, वो सरकार कर रही है कि क्या वायरस के कैरेक्टरिस्टिक में चेंज हो रहा है, अभी तक ऐसे कोई एविडेंस नहीं है, इसलिए ऐसा कुछ भी नहीं है कि उसको लेके घबराएं या लोग जो है बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड एंट्री कर दें, कोई अपनी इंजॉयमेंट को बंद कर दें, उन सबों से ज़्यादा प्रॉब्लम है। बच्चों को हमने स्कूल बंद कर दिया, घर पे रखा, यह सब ज़्यादा प्रॉब्लम देती है। कोविड अब वो प्रॉब्लम नहीं है, कोविड एंडेमिक हो चुका है, just like a common cold आज की डेट में। कल अगर हो सकता है दूसरा वेरिएंट आ जाए, ऐसा हो जाए जो खतरनाक हो, उस पर जो जरूर सरकार अपनी गाइडलाइन जारी कर सकती है। आज की डेट में ऐसा कुछ भी नहीं है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर बात करने के लिए। तो देखिए कि घबराने की ज़रूरत नहीं है कि कोरोना को लेकर लगातार सरकार जो है अपना मॉनिटरिंग कर रही है, लेकिन ऐसे में सावधानी जो है आने वाले 3-4 दिनों में रखिए ताकि जो मामले हैं कोविड के वो अभी फिलहाल रुके। अ, वीडियो जर्नलिस्ट सिद्धार्थ गुप्ता के साथ हरीश झा, न्यूज़ नेशन, दिल्ली।